जय माता दी। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, हिंदू धर्म में देवी के कई स्वरूप कहे गए हैं। कुछ वृक्षों को देवी माँ का स्वरूप कहा गया है। आज मैं आपको उन पवित्र वृक्षों के बारे में बताऊंगी। नवरात्रि के पावन पर्व में कुछ ऐसे वृक्ष हैं जो देवी का स्वरूप कहे गए हैं। हमारे घर में पेड़ पौधों को देवी देवता मानकर पूजा जाता है और हमें पूजा भी जरूर करनी चाहिए। साइंस भी कहता है कि पेड़ पौधे मनुष्य को फ्री में प्राण वायु प्रदान करते हैं और पेड़ पौधे हमें ऑक्सीजन देते हैं। हमारे कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है, जितनी भी नेगेटिविटी होती है, जो नकारात्मक ऊर्जा होती है, उसे वह ग्रहण कर लेते हैं और हमें ताजगी प्रदान करते हैं। पेड़ पौधे स्वयं धूप में जलते हैं और हमें छाया प्रदान करते हैं। नवरात्रि के समय में कुछ ऐसे पेड़ पौधे हमारे धर्मशास्त्रों में कहे गए हैं जिनको छूने मात्र से ही बदकिस्मत के ताले भी खुल जाते हैं, व्यक्ति का भाग्य चमक जाता है। हमारे शास्त्रों में पेड़ पौधों को बहुत गुणकारी कहा गया है। अनेक बीमारियों का उपचार भी पेड़ पौधों में छुपा होता है, जड़ी बूटियों में छुपा होता है। और भगवान श्री कृष्ण ने गीता में स्वयं कहा है कि वृक्षों में मैं स्वयं पीपल का वृक्ष हूँ। पीपल के वृक्ष को वृक्षों का राजा कहा जाता है क्योंकि पीपल वृक्ष की आयु सबसे ज्यादा होती है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी ऐसे वृक्ष के बारे में जिसे नवरात्रि के समय में छूना कल्याणकारी होता है, मंगलकारी होता है। इस वृक्ष को अगर आप छू लेते हैं तो आपकी सभी प्रकार की परेशानियां, सभी प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं, खासकर के नवरात्रि के समय में। नवरात्रि के समय को शक्ति का पर्व कहा जाता है। शक्ति का पर्व क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस समय सभी अचेतन जो वस्तुएं होती हैं वह चेतना युक्त हो जाती हैं। अर्थात इस समय में जो शक्ति हमारे धरती लोक में आ जाती है, navdurga को क्या बोलते हैं? शक्ति बोला जाता है। माता रानी नवरात्रि में इस धरती पर आती हैं तो जितने भी पेड़ पौधे, जीव जंतु हैं, चल अचल सभी प्रकार की वस्तुएं हैं, उन सभी में प्राण आ जाते हैं। सभी में माता रानी की शक्तियां निहित हो जाती हैं। सभी शक्तियां, सभी चीजें जागृत हो जाती हैं। तो इस समय में अगर आप पेड़ पौधों को छूते हैं, खासकर के वे पेड़ पौधे जो देवी स्वरूप कहे गए हैं, आप अगर इन्हें छूकर आ जाते हैं तो आपके जीवन की जो परेशानियां हैं, दुख है, तकलीफ है, कष्ट है, जो बीमारियां हैं, कलह है, कलेश है, मन में चली आ रही बहुत सी समस्या हैं, सब समस्याएं समाप्त हो जाती हैं।
आज मैं आपको तीन पौधों के बारे में बताऊंगी। यह तीनों पौधे देव वृक्ष कहे गए हैं, इसलिए आज की वीडियो को ध्यान से जरूर देखिएगा। अगर आज की वीडियो आपने मिस कर दी तो सारी जिंदगी आपको पछताना पड़ेगा। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें, जिससे और लोगों का भी इससे भला हो सके। दोस्तों, नवरात्रि ऐसा पर्व होता है, ऐसा समय होता है जो केवल नौ दिनों के भीतर ही आपको लंबी पूजा पाठ की जरूरत नहीं होती। केवल नौ दिनों के भीतर आप अपनी समस्या को, आप अपनी गरीबी को स्वयं अपनी आंखों से समाप्त होते हुए देख सकते हैं। दोस्तों, नवरात्रि के समय में जो वृक्ष आपको छूना है, जिसके बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ, वे आपको अपने घर के आसपास बहुत आसानी से मिल जाएगा। एक खास बात जो मैं आपको बताना चाहूँगी कि नवरात्रि के समय में जितना ज़्यादा हो सके देव वृक्ष की पूजा अवश्य ही करनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि कौन सा ऐसा वृक्ष है जिसे नवरात्रि में छूने से गरीबी दूर हो जाती है। सबसे पहला जो वृक्ष है वह है बेल का वृक्ष। बेल का वृक्ष माता पार्वती के पसीने से उत्पन्न हुआ है। स्कंद पुराण के अनुसार माता पार्वती को देवी स्वरूप ही कहा गया है, अर्थात navdurga माँ का स्वरूप कहा गया है। स्कंद पुराण की कथा में आता है कि जो बेल वृक्ष है वह माता पार्वती के पसीने से उत्पन्न हुआ है। बेल वृक्ष की शाखाओं में माँ पार्वती, जड़ में ब्रह्मा, तने में विष्णु, बाकी हिस्सों में भगवान शिव का वास होता है। संध्या काल में शिव मंदिर के समीप या दुर्गा मंदिर के समीप जो बेल का वृक्ष है उसके नीचे घी का दीपक जरूर जलाना चाहिए। ऐसा करने वाला व्यक्ति धनवान बनता है, पराक्रमी बनता है। व्यक्ति के सभी मनोरथ पूर्ण हो जाते हैं। हमारे धर्मशास्त्रों में यह भी कहा गया है कि नवरात्रि के समय में जो व्यक्ति maa durga का ध्यान कर बेल वृक्ष को सात बार छू लेता है, जो लोग उपवास व्रत रख रहे हैं वह ध्यान से सुने। कहते हैं सात बार बेल वृक्ष को छूने मात्र से व्यक्ति की थकान, सुस्ती तत्काल ही चली जाती है। इसलिए उपवास रखने वाले लोगों को नवरात्रि के समय में संध्या काल के समय बेल वृक्ष को जरूर छूना चाहिए। आप ज़्यादा नहीं छू सकते तो केवल सात बार आप इसे छूकर जरूर आ जाएं और इसके नीचे घी का दीपक जरूर जला दें। घी का दीपक जलाने के क्या फायदे होते हैं, यह सारी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी। दोस्तों, उपवास करने से, व्रत करने से हमारे शरीर में थकान आ जाती है, शरीर में ऊर्जा की कमी होती है। आध्यात्मिक ऊर्जा तो प्राप्त होती है, लेकिन शारीरिक ऊर्जा की कमी हो जाती है। ऊर्जा को बरकरार रखने के लिए बेल के पेड़ को जरूर छूना चाहिए।
दोस्तों, अनेक महात्मा तो बेल के पत्ते खाकर तपस्या करते हैं। धर्मशास्त्रों में बताया गया है कि बेल के पत्ते खाकर अगर तपस्या की जाए, मंत्र जाप किया जाए तो सिद्धि मिलती है। अगर आप भी सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं तो बेल के पत्ते खाकर मंत्र जाप करें। ऐसा करने से सिद्धि मिलती है। बेल के पेड़ के नीचे दीपक भी जरूर जलाएं। सिद्धि का मतलब होता है कार्य में सफलता। जिस व्यक्ति को लंबे समय से कार्य में सफलता नहीं मिल पा रही है, उन्हें नवरात्रि के दिनों में जितने भी दिन हो सके, आपको जिस भी समय मिले या फिर शाम के समय आप बेल के पेड़ के नीचे घी का दीपक जरूर जला देना। अगर कोई व्यक्ति नवरात्रि के समय में, ध्यान से सुनिएगा, अगर कोई व्यक्ति नवरात्रि के समय में बेल के पेड़ की जड़ में दूध चढ़ा देते हैं तो उससे आदि व्याधि दूर हो जाती हैं, परेशानियां दूर हो जाती हैं। अगर आप सिंदूर युक्त गंगा जल बेल के पेड़ की जड़ में चढ़ाते हैं तो इससे गरीबी दूर हो जाएगी। तिल चढ़ाने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है और ग्रह बाधाएं भी दूर हो जाती हैं। दोस्तों, बेलपत्र के तीनों पत्तों में ध्यान से सुनिएगा, त्रिदेवी कही गई है महालक्ष्मी, महासरस्वती और महाकाली। बेलपत्र के तीनों पत्तों में महाकाली, महालक्ष्मी, महासरस्वती का स्वरूप माना गया है। बेल के तीनों पत्तों पर अगर एम ह्रीम क्लीम लिखकर maa durga को चढ़ा दिया जाए तो इससे तत्काल ही उसी समय मनोकामना पूर्ण हो जाती है, कार्य में सफलता मिलती है। अगर लंबे समय से आपकी कोई मनोकामना है जो आप चाहते हैं मनोकामना पूर्ण हो जाए तो इस उपाय को आप अवश्य ही करिएगा। दोस्तों, इसकी जड़ में ध्यान से सुनिएगा, नवरात्रि के समय में आप कोई रिंग लें, तांबे की रिंग जो शुद्ध रिंग होती है आप वह ले सकते हैं और इसको आप बेलपत्र के पेड़ की जड़ में चार उंगल गड्ढा खोदकर वहां पर इस रिंग को दबा दीजिए। दोस्तों, बेल का वृक्ष जागृत कहा गया है। नवरात्रि के समय में इसका ऑरा, इसकी ऊर्जा अत्यधिक बढ़ जाती है। इसकी जड़ में यह जो रिंग दबाई जाती है इसमें देवीय शक्ति आ जाती है और फिर इस रिंग को पहनने से कोई भी बीमारी नहीं लगती, शनि से संबंधित दोष भी नहीं सताता, राहु की पीड़ा नहीं सताती। navdurga की कृपा से सदैव आप सुरक्षित रहते हैं और उस व्यक्ति की कभी भी अकाल मृत्यु नहीं होती। दोस्तों, अब मैं जो आपको दूसरे वृक्ष के बारे में बताने जा रही हूँ वह है शमी का वृक्ष। शमी वृक्ष को स्वयं जगदम्बा का स्वरूप कहा गया है। इसमें maa durga स्वयं विराजमान रहते हैं। अगर कोई व्यक्ति नवरात्रि में संध्या काल के समय इसके नीचे दीप जलाता है, धूप दिखाता है तो उसकी सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। आप चाहें तो इसे नवरात्रि में हर दिन कर सकते हैं या कम से कम एक दिन इस उपाय को कर सकते हैं। सप्तमी ashtami पर भी कर सकते हैं।
दोस्तों, धर्मशास्त्र में कहा गया है कि नवरात्रि के समय में लाल चूड़ी कभी भी मनोकामना बोलते हुए शमी वृक्ष पर बांध देने से मनोकामना अवश्य ही पूर्ण हो जाती है। लाल चूड़ी अगर कोई महिला जाकर बांधती है तो उसे सौभाग्य की प्राप्ति होती है और उसके पति की कभी भी अकाल मृत्यु नहीं होती। दोस्तों, इसकी जड़ में सिंदूर डालने से व्यक्ति को आरोग्य की प्राप्ति होती है। जो व्यक्ति लंबे समय से बीमार है, ऐसे व्यक्ति के घर में रहने वाले सदस्य वे बीमार पड़े व्यक्ति के ऊपर से सात बार सिंदूर को उतारकर इसकी जड़ में डाल दें। ऐसा करने से रोग जल्द ही ठीक हो जाता है। लंबे समय से बीमार व्यक्ति भी स्वस्थ हो जाते हैं। जो लोग बीमारी से बचना चाहते हैं, निरोगी रहना चाहते हैं, वह भी शमी वृक्ष की जड़ में सिंदूर जरूर डालें। दोस्तों, मनोकामना पूर्ति के लिए अब मैं आपको जो मंत्र बताने जा रही हूँ, इस मंत्र को बोलते हुए आपको शमी वृक्ष को छूना है। तत्काल आप नवरात्रि में इसके रिजल्ट को देखना। जैसे ही नवरात्रि समाप्त होगी, आपकी वह मनोकामना जो है वह पूर्ण हो जाएगी, आपकी दरिद्रता दूर हो जाएगी। दोस्तों, आपको इस मंत्र को बोलते हुए शमी वृक्ष को छूना है। मंत्र है, मम मनोरथ पूर्य मम दरिद्रता नाश्य, मम मनोरथ पूर्य मम दरिद्रता नाश्य। दोस्तों, इस मंत्र को बोलते हुए शमी वृक्ष को छूने से मनोरथ पूर्ण हो जाता है, दरिद्रता समाप्त हो जाती है, गरीबी छूमंतर हो जाती है। दोस्तों, नवरात्रि के समय में आप मौली का धागा शमी वृक्ष पर बांध दें। मौली धागा बांधने से माता रानी आपसे बन जाती है। कहने का मतलब है कि माता रानी आपका साथ देती हैं, जीवन में हर जगह आपका मार्गदर्शन करती हैं। दोस्तों, इसकी जड़ की मिट्टी को ध्यान से सुनिएगा। नवरात्रि के समय में अगर आप navdurga की उपासना नहीं कर पा रहे हैं, पूजा नहीं कर पा रहे हैं किसी भी कारणवश, तो केवल आप इसकी जड़ की मिट्टी को लाकर नवरात्रि में स्नान के जल में मिलाकर उससे स्नान कर लें। ऐसा करने से आपका भाग्य उदय होगा, व्यक्ति का भाग्य चमक जाता है, व्यक्ति की जो फूटी किस्मत है वह भी चमक जाती है। आप में से अधिकतर लोग बोलते हैं कि हमसे माँ लक्ष्मी नाराज हो गई हैं, माँ लक्ष्मी हमारे घर आना बंद हो गई हैं। ऐसे लोग अगर आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी की आपको कृपा प्राप्त हो जाए तो नवरात्रि के समय में इसकी मिट्टी को आप अपने घर ले आएं और अपने स्नान के जल में इसे मिलाकर स्नान करें। ऐसा करने से शरीर के सभी दोष दूर हो जाते हैं। शरीर में किसी भी प्रकार की पीड़ा, नकारात्मक शक्ति है वह प्रवेश नहीं कर पाती, दुर्भाग्य और दरिद्रता समाप्त हो जाती है। दोस्तों, अब जो मैं आपको तीसरे वृक्ष के बारे में बताने जा रही हूँ उसे दीप वृक्ष कहा गया है। वह है परिजात का वृक्ष। परिजात का वृक्ष समुद्र मंथन से उत्पन्न हुआ था। यह देवराज इंद्र के नंदन वन में स्थापित किया गया था। फिर भगवान श्री कृष्ण ने मानव जन कल्याण के लिए इसे धरती लोक पर लाए थे। परिजात के वृक्ष को माँ लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। माँ लक्ष्मी समुद्र मंथन से आई थी और परिजात का वृक्ष भी, इसलिए इसे माँ लक्ष्मी की बहन कहा जाता है।
ऐसा माना जाता है कि कोई भी मनुष्य जिसके शरीर में किसी भी प्रकार की थकान हो, पीड़ा हो, नवरात्रि का व्रत रखने से कमजोरी महसूस कर रहे हो, वह परिजात के वृक्ष को छू लें। ऐसा करने से तत्काल ही शरीर से पीड़ा, थकान, सुस्ती, कमजोरी वह सब समाप्त हो जाती है। इस वृक्ष के नीचे नवरात्रि के समय में घी का दीपक जलाएं और चुटकी भर सिंदूर इसकी जड़ में डालने से सभी प्रकार की मनोकामना पूर्ण हो जाती है। इसके साथ ही आपको यह प्रार्थना करनी है कि हे परिजात वृक्ष, आप देवी स्वरूप कहे गए हैं, हमारी सभी प्रकार की पीड़ा को दूर करें, सभी ग्रह दोष को दूर करें, पितृ दोष जो है उसे दूर करें, लक्ष्मी दोष को समाप्त करें। माँ लक्ष्मी आपकी बहन कही गई हैं, माँ लक्ष्मी का हमारे जीवन में प्रवेश हो, यह आशीर्वाद आप हमें प्रदान करें। इस प्रकार वृक्ष से प्रार्थना कर आप अपनी मनोकामना बोल अपने मनोरथ को पूर्ण कर सकते हैं, क्योंकि यह देवीय वृक्ष कहा गया है। दोस्तों, अगर आप जल्दी धनवान बनना चाहते हैं, अगर आपके जीवन में कोई कामना है जो अधूरी रह गई है, तो हमने जो आपको तीन वृक्ष बताए हैं इन्हें नवरात्रि के समय में छूना शुरू कर दें। अगर आप इन तीनों वृक्षों को छू लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा, ऐसे व्यक्ति का कार्य सफल होने से, ऐसे व्यक्ति की मनोकामना पूर्ण होने से दुनिया की कोई भी शक्ति नहीं रोक पाएगी। कामना पूर्ति के लिए, कार्य में प्रगति के लिए, अपनी किस्मत को चमकाने के लिए, भाग्य को जगाने के लिए नवरात्रि में यह उपाय जरूर करिएगा।
नवरात्रि में यह उपाय सोने पर सुहागा होगा। यह आपकी जिंदगी को संवार देगा, आपकी जिंदगी की परेशानियों को दूर कर देगा। उम्मीद है दोस्तों आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। Thanks for watching. जय माता दी।